हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखने वाले हैं कि किस प्रकार से आप एसबीआई का, स्टेट बैंक का ऑनलाइन bank statement download कर सकते हो। आप चाहो तो monthly या फिर किसी भी कभी का भी आप स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हो एकदम इजी तरीके से। तो फ्रेंड्स, इसके लिए सिर्फ आपको ज़रूरत है तो आपको पास आपकी banking ID, internet banking ID होनी चाहिए, तभी आप ऑनलाइन bank statement download कर सकते हो। नहीं तो फ्रेंड्स, आप सिंपल अगर आपने बैंकिंग आईडी नहीं बना हुआ है तो वो भी आप बना सकते हो एकदम इजी तरीके से, कोई भी वो नहीं है फ्रेंड्स। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ किस टाइप से आपको डाउनलोड कर लेना है। तो सिंपल है फ्रेंड्स, आपको आ जाना है ऑनलाइन जो एसबीआई की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर उस पर आपको आ जाना है। तो देख सकते हो W W dot online S B I dot com, ये ऑफिशियल वेबसाइट है एस बी आई बैंक की। तो अभी आपको पर्सनल है, उसमें आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको सिंपल क्लिक करना है कंटिन्यू टू लॉगिन। और अभी आप नीचे देखोगे कि जो O T P based login हो गया है, यानी सिक्योरिटी को इन्होंने बढ़ा दिया है। तो आपके जब भी आप लॉगिन करते हो तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आता है, ओ टी पी डालने के बाद ही आपका लॉगिन होता है आपके अकाउंट में। तो चलिए मैं आपका अपना <laughs> यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। और फ्रेंड्स हाँ, जिसने अभी लॉगिन नहीं किया है तो अभी आपको अपना जो यूज़र आईडी है और पासवर्ड आपको बना लेना है। तो आपको क्लिक करना है न्यू यूज़र और रजिस्टर्ड हेयर। तो इस पर आप क्लिक करके आप सिंपल अपना जो डेबिट कार्ड है, रुपये डेबिट कार्ड है, उसका डिटेल्स भर के और बाकी डिटेल्स भर के आप सिंपल नया बैंकिंग यूज़र आईडी बना सकते हो। एकदम ईजी तो रहता है, उसमें कुछ वो नहीं रहता है। तो चलिए मैं आपको दिखा रहा था bank statement download करना। तो मैं सिंपल अपना लॉगिन यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस टाइप से एक ओटीपी आता है। अब ये ओटीपी डालूंगा तभी हमारा जो बैंकिंग है लॉगिन होगा। तो चलिए मैं ओटीपी डाल देता हूँ। ये लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपको क्लिक करना है, ये थ्री लाइन पे क्लिक करना है आपको। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ आगे का प्रोसेस। तो जैसे आप उस पर क्लिक करते हो फ्रेंड्स, उसके बाद आपको क्लिक करना है माय अकाउंट एंड प्रोफाइल पे। तो माय अकाउंट प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको ऑप्शन मिल जाता है जो सेकंड है अकाउंट स्टेटमेंट का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे अपना मेन आ जाता है स्टेटमेंट का। तो अभी आप चाहो तो डेट को सिलेक्ट करके, यानी ऑलरेडी इस पर सिलेक्ट है बाय डेट पे, तो इस पर आपको एक कैलेंडर पे जैसे इस पर क्लिक करोगे तो एक कैलेंडर आ सकता है। अभी मान लीजिए मुझे एक जून से और एंड डेट रहेगा एक जुलाई तक। तो यानी मुझे पिछले एक महीने का चाहिए तो एक जून से एक जुलाई कर दिया मैंने। तो इस टाइप से आप बाय डेट द्वारा भी कर सकते हो और बाय मंथ का तो इस टाइप से आप monthly मंथ सेलेक्ट कर सकते हो। और last 6 month का रहा तो डायरेक्टली last 6 month पे क्लिक करना है आपको, यहाँ पे क्लिक करना है और last 6 month का आप download कर सकते हो। और आप अगर आपको अभी देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन मिलता है व्यू का, तो आप देख भी सकते हो। और अगर आपको एक्सेल में download करना है, एक्सेल फॉर्मेट में, तो आपको क्लिक करना है इस पर download, download in M S Excel format, तो इस पर क्लिक करना है आपको। नहीं तो अगर download पीडीएफ में download करना है आपको तो सिंपल थर्ड ऑप्शन पे क्लिक करना है, download in a PDF format. तो इस टाइप से आप तीनों फॉर्मेट में, दोनों फॉर्मेट में चेक कर सकते हो। और अगर आपको डायरेक्ट finacial year का करना है तो आप देख सकते हो ऑलरेडी आ गया बीस इक्कीस finacial year, और इस पर क्लिक करते हो तो आप एटीन नाइनटीन, नाइनटीन ट्वेंटी, तो लास्ट finacial year का भी आप चेक कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको last 6 month का दिखा रहा था। तो जैसे मैं व्यू पे क्लिक करता हूँ, गो पे क्लिक करता हूँ, तो सिर्फ ये देखने के लिए मुझे आ जाएगा पूरा statement 6 month का। और मैं download पे क्लिक कर देता हूँ। तो चलिए मैं download पे क्लिक कर देता हूँ, जो कि download in PDF format. उसके बाद मैं क्लिक कर देता हूँ गो पे, यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको क्लिक कर देना है गो पे। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हो जो मेरा statement है last 6 month का वो download हो गया एकदम ईजी, ईजिली, कोई भी वो नहीं लगा, एकदम सिंपल लॉगिन किया। उसके बाद अकाउंट statement में गए और ये देख सकते हो जो कि है अकाउंट last 6 month का डेट दिखा रहा है ग्यारह जून से ग्यारह जुलाई तक का। तो आप भी इस टाइप से फ्रेंड्स last 6 month का finacial year का monthly चेक भी कर सकते हो और देख भी सकते हो। तो आपको और कोई भी बैंक में जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे आप चेक कर सकते हो एकदम ईजिली से। और फ्रेंड्स कभी-कभी हमें last 6 month का या फिर 3 मंथ का finacial year का statement लगता है तो हम ईजिली download करके देख भी सकते हैं और किसी के लिए लग रहा है तो वहाँ पे देख सकते हैं। मान लीजिए रिटर्न फाइलिंग के लिए लगता है finacial year का, तो वो भी download करके देख सकते हो ईजिली। तो इस टाइप से फ्रेंड्स आप bank statement को download कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो और बस फ्रेंड्स यही था video, I hope आपको video पसंद आया होगा। Thank you.